Good good morning students, welcome to MDN public school Kalayat. आज हम टेंथ क्लास सामाजिक विज्ञान के पार्ट Economics के लेसन टू के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमने कल फर्स्ट लेक्चर में कुछ उसके महत्वपूर्ण पॉइंट डिस्कस किए थे, आज हम और महत्वपूर्ण पॉइंट डिस्कस करेंगे उसके बारे में। लेसन का नाम है हमारा, पता है आप सभी को, sector of the Indian economic, भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। कल हमने पढ़ा भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र को तीन भागों में बांट दिया गया था, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। आगे जाके उसके और भाग है, संगठित है, असंगठित है। कल खुली बेरोजगारी, बेरोजगारी, हमने बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट्स के बारे में पढ़ा था। आज हम स्टार्ट करते हैं आगे से। इसका नेक्स्ट जो पॉइंट है आप सभी देख भी रहे हैं, प्रच्छन्न अथवा छुपी बेरोजगारी। ऐसी स्थिति, ऐसी स्थिति जिसमें एक काम में, एक काम में आवश्यकता से अधिक लोग होते हैं। जिस उदाहरण के लिए आप क्या कह सकते हैं बेटा, एक ऐसा कोई भी कार्य है, कार्य तो है दो व्यक्तियों का और उसे काम कर रहे हैं दस व्यक्ति, समझ गए। ऐसी स्थिति जिसमें एक काम में आवश्यकता से अधिक लोग होते हैं, यदि उनमें से कुछ लोगों को हटाकर दूसरे कामों में लगा दिया जाता है तो उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। समझ गए। इसका कहने का तात्पर्य क्या है, भी एक कार्य है, अगर एक कार्य है उसको दो व्यक्ति कर सकते हैं, हम उन दस व्यक्तियों को क्यों लगाएं। इसका कहने का तात्पर्य आप लोग सम-, समझ रहे हैं, बिल्कुल स्पष्ट सिंपल लैंग्वेज में लिखा है। भी क्यों ना हम उनको दो को लगाएं और बाकी जो आठ उन पर दूसरा कार्य करवाएं, उससे हमारे किसी भी उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसी का नाम एक छुपी बेरोजगारी दिया गया है। अब आता है बेटा सार्वजनिक क्षेत्र, सरकारी नियंत्रण में चलने वाली गतिविधियां। जो सरकार है, सरकारी है, उसके नियंत्रण में जो गतिविधियां चलती है, जिनका मुख्य उद्देश्य है सिर्फ क्या होता है, सार्वजनिक हित। सार्वजनिक हित मतलब अपनी भलाई सोचते हैं गवर्नमेंट की सिर्फ, उसी को एक सार्वजनिक क्षेत्र का नाम दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं निजी क्षेत्र की। निजी मैंने क्या होता है बेटा, अपना। निजी मैंने अपना। निजी व्यक्तियों के स्वामित्व में चलने वाली गतिविधियां, जो निजी व्यक्ति है उनके स्वामित्व में जो गतियां, गतिविधियां चलती है, जिनका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, ओनली मुनाफा कमाना, अपने लिए मुनाफा कमाना, प्रॉफिट। देखो लिखे। उसके बाद आता है संगठित क्षेत्र। संगठित क्षेत्र क्या है, वह क्षेत्र जहां कर्मचारियों को रोजगार नियमित होता है। संगठित क्षेत्र में नहीं क्या हो गया, अभी कर्मचारी उनको रोजगार क्या है, नियमित, निश्चित हो गया। और निश्चित होने के बाद क्या होगा, जहां पर कार्य रोजगार निश्चित होगा वहां पर काम करने की सीमा भी निश्चित होगी। भी आपको इतने समय काम करना है, इतना वेतन मिलेगा और उनकी ये सेवा शर्तें हैं, समय स्पष्ट होता है।
संगठित के बाद बात करते हैं असंगठित की। असंगठित क्या है? संगठित के विपरीत है, उसमें समय सब कुछ निश्चित है, इसमें अनिश्चित है। इस क्षेत्र में रोजगार नियमित नहीं होता, काम करने के घंटे भी तय नहीं होते और वेतन कम होता है और सेवा शर्तें बिल्कुल भी स्पष्ट नहीं होती। अब इस लेसन के मेन मेन पॉइंट्स हमने सभी डिस्कस भी कर लिया। इसमें एक क्वेश्चन बनता है, आप लोगों ने पहले नाइन्थ में भी पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो आप ध्यान से लिख भी लें इस क्वेश्चन को। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 में पास किया गया था, जिसको हम नरेगा भी कहते हैं और मनरेगा भी कहते हैं। नरेगा और मनरेगा के उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। इस क्वेश्चन को लिखा है बड़े सावधानी से। नरेगा, नरेगा की फुल फॉर्म क्या है पहले तो आपको पता होना चाहिए। एन, एन से क्या बनता है बेटा? National, R rural, E employment, G guarantee, A से एक्ट। कब पास किया गया? 2005 में। भारत सरकार ने अभी हाल में भारत के 200 डिस्ट्रिक्ट, 200 जिलों में काम का अधिकार लागू करने के लिए एक कानून बनाया। समझ गए? भारत सरकार ने 200 जिलों में काम करने के का अधिकार लागू करने के लिए कानून बनाया, जिसका नाम है इसे राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। समझ गए? जो कानून बनाया उसे क्या नाम दिया बेटा अधिनियम को? राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी। कब? 2005 में। ये किस कौन से एक्ट के तहत? N R E P G A 2005। ये शॉर्ट फॉर्म में लिखा है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 के तहत उन सभी लोगों जो काम करने में सक्षम है, अर्थात जो लोग काम करने में सक्षम हैं और जिन्हें काम की आवश्यकता भी है, को सरकार द्वारा को सरकार द्वारा वर्ष में 100 दिन के रोजगार गारंटी दी गई है। उन्होंने क्या कहा, सरकार ने क्या कहा, कहना था भी जो लोग काम करने काम करने की अवस्था है और जिन्हें काम की अवस्था भी है और वो काम में निपुण भी हैं और उनका मन भी है, तो सरकार उनको 100 दिन रोजगार गारंटी दी गई है, रोजगार की गारंटी देती है 100 दिन के लिए। अगर सरकार रोजगार उपलब्ध कराने में असफल होती है, अगर सरकार उस समय में रोजगार उपलब्ध कराने में असफल होती है, तो वह लोगों को क्या देती है? बेरोजगारी भत्ता देती है। आप लोग अच्छी भली बातें जानते भी होंगे, बहुत सारी योजनाएं चली हुई है, जैसे बेरोजगारी भत्ता में सक्षम योजना वगैरह है, सभी के अकाउंट से पैसे भी आते हैं, तो वह भी एक बेरोजगारी भत्ता देगी। अधिनियम के तहत, जो अधिनियम है उसके तहत उस तरह के कामों को वरीयता दी जाएगी जिनसे विषय में भूमि से उत्पादन बढ़ाने में सहायता मिलेगी। बहुत सारे भत्ते मिलते हैं आजकल, पशुपालन है, डायरी है, बहुत सारे लोन चले भी हुए हैं, लोगों को अपने काम करने के लिए बताया जाता है। आप सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन को नोट भी कर लें और इसको राइट भी कर लें।
एक बार देख लेते हैं दोबारा से फिर क्या है, प्रच्छन्न बेरोजगारी। प्रच्छन्न बेरोजगारी का भी आप समझ गए क्या अर्थ है। ऐसी स्थिति जिसमें एक काम में आवश्यकता से अधिक लोग होते हैं, अर्थात कहने का तात्पर्य है कि जो काम दो व्यक्ति कर सकते हैं उस पर आठ व्यक्ति क्यों लगाए जाएं। उन आठ व्यक्तियों को जो छः हैं उनको किसी और काम पे लगाया जैसे हमारा उत्पादन भी बढ़ेगा और उस पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव भी नहीं पड़ेगा। उसके बाद आती है बात सार्वजनिक क्षेत्र की। सरकार नियंत्रण में चलाने, चलने वाली गतिविधियां जिनका मुख्य उद्देश्य है सार्वजनिक हित है, ओनली अपना सार्वजनिक भला, भला करना होता है। निजी क्षेत्र, निजी व्यक्तियों के स्वामित्व में चलने वाली गतिविधियां जिनका मुख्य उद्देश्य क्या है, ओनली प्रॉफिट कमाना, जो अपने लिए ही काम करते हैं ओनली। इसी में संगठित क्षेत्र भी पढ़ा था आपने, अच्छे से याद भी होगी होगी डेफिनेशन। वह क्षेत्र जहां पर वेतन भी निश्चित होता है, रोजगार के समय भी निश्चित होता है और उसकी कुछ शर्तें भी नियुक्त होती हैं, उसी का नाम संगठित क्षेत्र। और असंगठित क्या है, उसके विपरीत, इस क्षेत्र में रोजगार नियमित नहीं होता और काम करने के घंटे भी तय नहीं होते और वेतन भी कम होता है और सेवा शर्तें बिल्कुल भी स्पष्ट नहीं होती। असंगठित क्षेत्र कहलाता है। आप देखा होगा आपने राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम नरेगा के बारे में पढ़ लिया। वैसे वैसे इसका पूरा नाम मनरेगा भी बोलते हैं। मनरेगा क्यों बोला गया? क्योंकि महात्मा गांधी से स्टार्ट होती है। एक बार हम कल वाले पॉइंट इसके एक बार फिर देख लेते हैं। देखो, भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, sector of the Indian economy के हमने पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। पहला था अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, दूसरा था प्राथमिक क्षेत्रक, फिर था द्वितीयक क्षेत्रक, थर्ड था तृतीयक क्षेत्रक। इनमें से भी आप देख भी पा रहे हैं। उसके बाद था जीडीपी, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद, और उसके बाद पढ़ा हमने बेरोजगारी, उसके बाद पढ़ा था हमने खुली बेरोजगारी। ये इसके इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप सभी विद्यार्थी अगर इनको एक बार रीड भी कर लेंगे, आप मोस्टली रूप से इन सभी पॉइंटों को अपनी एनसीईआरटी की बुक्स में पाओगे और इस लेसन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में भी आप इन सभी बातों को पढ़ पाएंगे, जैसा आपने देख भी लिया है। Thank you, have a good day.